नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शर्मा अंग्रेज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं The Legal Chamber में। अब दोस्तों, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि संपत्ति खरीदने के लिए साल 2024 में ऑनरेबल Supreme Court ने एक बेहद बड़ा फैसला दिया है, तो क्या आप मेरी बात पर यकीन करेंगे? जी हां दोस्तों, आज मैं एक बेहद महत्वपूर्ण और बिल्कुल latest judgement honourable Supreme Court की आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, जहां पर अगर आप किसी संपत्ति को या तो खरीदने वाले हैं या फिर किसी संपत्ति को बेचने वाले हैं, और इस जजमेंट के बारे में अगर आप लोगों को नहीं पता होगा तो आप अपना बेहद बड़ा नुकसान करा बैठेंगे। कारण, क्योंकि देखिए Supreme Court ने बिल्कुल लेटेस्ट जजमेंट पास की है और लोगों को इस चीज की जानकारी होने में महीनों लग जाते हैं और इससे पहले ही उनके साथ धोखाधड़ी हो जाती है। तो अगर आप भी किसी संपत्ति को खरीदने या बेचने का मन बना रहे हैं तो ये लेटेस्ट जजमेंट आपको बिल्कुल पूरी और बिल्कुल ध्यान से समझने की बेहद ज्यादा आवश्यकता है, क्योंकि Supreme Court ने अपनी लेटेस्ट जजमेंट में साफ निर्धारित करा है कि संपत्ति खरीदने के लिए जो डॉक्यूमेंट्स बनाए जाते हैं उससे संबंधित क्या समय सीमा होगी। और अगर आपने इस चीज को सही तरीके से नहीं समझा तो आप कल को कोई धोखाधड़ी होने के बाद कोर्ट में नहीं जा सकेंगे। और यह चीज मैं रेलिवेंट जजमेंट के साथ आप लोगों को क्लियर करके देने वाला हूं। अब दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं, अगर आप लोगों को हमारी तरफ से किए गए एफर्ट्स अच्छे लगते हैं, तो मेरा आप लोगों से अनुरोध है इस वीडियो को आप लाइक जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे comment सेक्शन में भी लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब आज की इस वीडियो को हम ज्यादा लंबा ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग में ही एक महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को दे दी जाए। देखिए, अगर आप लोगों की कोई भी लीगल समस्या है, अगर आप लोग मेरे थ्रू पर्सनली लीगल एडवाइस पाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को नंबर दिया है, उस नंबर पर आप कॉल करके हमारे थ्रू कॉल बुक कराकर डायरेक्टली मुझसे लीगल एडवाइस पा सकते हैं। अब दोस्तों, हम बढ़ते हैं अपनी आज की इस वीडियो की ओर। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं संपत्ति को खरीदा कैसे जाता है। अगर आप सेक्शन 54 ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट देखें तो वो साफ बताता है कि अगर आप एक ऐसी संपत्ति को खरीदने जा रहे हैं जिस संपत्ति की वैल्यू 100 रुपए या उससे अधिक है, तो आपको रजिस्टर्ड दस्तावेज के माध्यम से ही संपत्ति को खरीदना पड़ेगा।
इसी के अंदर बताया है agreement to sale के बारे में। अब भाई agreement to sale एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसके अंदर अगर आप किसी संपत्ति को खरीद रहे हैं तो उसको खरीदने के लिए क्या-क्या टर्म्स कंडीशन होंगी, कितना पैसा एडवांस होगा, बाकी पेमेंट कब की जाएगी, रजिस्ट्री किस दिन होगी, पोजेशन आपको किस दिन मिलेगा, फर्स्ट पार्टी कौन है, सेकंड पार्टी कौन है, ये सारी डिटेल्स उस agreement to sale में लिखी रहती है। पर जब कभी भी संपत्ति को खरीदने की बात आएगी, मालिकाना हक की बात आएगी, तो आपको प्रॉपर Sale Deed या फिर गिफ्ट डीड बनवानी अनिवार्य हो जाती है। तो ये चीज यहां पर आप लोगों के लिए बेसिक जानकारी होना अनिवार्य था। कारण क्योंकि कुछ लोग केवल इतना समझते हैं कि हमने केवल agreement to sale बनवा लिया तो हम उस संपत्ति के मालिक बन गए। जी नहीं दोस्तों, Supreme Court समय समय पर, जैसे कि साल 2011 Suraj lamp industries private limited versus state of Haryana, इसके अलावा 2023 में भी काफी बड़ी जजमेंट पास कर चुका है, जहां पर साफ निर्धारित करा है कि agreement to sale दिखाकर कोई खुद को संपत्ति का मालिक नहीं बता सकता, उसको प्रॉपर रजिस्टर्ड Sale Deed बनवानी अनिवार्य है। अब दोस्तों यहां से अब वीडियो बड़ी ध्यान से आप देखिएगा। देखिए, संपत्ति खरीदने के लिए जो सबसे पहला स्टेप होता है वो होता है agreement to sale बनवाना। एक आम व्यक्ति जब कभी भी संपत्ति को खरीदने जाता है तो शुरू में सामने वाली पार्टी के साथ agreement to sale तैयार कराता है, जिसमें लिखा जाता है कि कितना पैसा एडवांस दिया जाएगा, बाकी पेमेंट कब होगी और किस दिन रजिस्ट्री हो जाएगी। अब मैं आपको बता दूं, अगर कोई भी पार्टी, चाहे संपत्ति को बेचने वाला या संपत्ति को खरीदने वाला, उस प्रॉपर्टी को बेचने के लिए मना कर देता है, चाहे कारण कुछ भी हो, हो सकता है कोई दूसरा व्यक्ति उसको आकर ज्यादा पैसा दे रहा है, हो सकता है जमीन की वैल्यू बढ़ गई, कोई भी कारण हो, अगर कोई भी व्यक्ति संपत्ति बेचने के लिए आपको मना कर देता है तो आप लोगों के लिए एक समाधान होता है कि वो जो agreement to sale बना है उसका इस्तेमाल करके आप कोर्ट में सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का केस डाल दें। जी हां, जो ये सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का केस डाला जाता है ये हमें स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के अंदर डिफाइन किया गया है। इसके अंदर हम कोर्ट से ये डिमांड करते हैं कि जो सामने वाली पार्टी ने हमारे साथ agreement to sale बनाया है, अब वो उस agreement के अंदर लिखी टर्म्स और कंडीशन पूरी करने के लिए मना कर रहे हैं। कौन सी टर्म्स कंडीशन? हमारे नाम से रजिस्ट्री कराने की। तो कोर्ट क्या करता है, उस पार्टी को बाउंड कर देता है कि जितनी भी टर्म्स और कंडीशन इस agreement में लिखी है आप जाओ और दूसरी पार्टी के नाम पर पूरी करके दो। यानी कि बेसिकली क्या करेगा कि उनके नाम पर रजिस्टर करा कर दो। ये चीज सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में हम कोर्ट से डिमांड करते हैं। इसके अलावा हम कंपनसेशन की भी मांग करते हैं और उस सामने वाली पार्टी से कॉस्ट की डिमांड करते हैं। कॉस्ट क्या होती है? जो भी हमारा खर्चा आया है केस करने में वो सामने वाली पार्टी से कॉस्ट ली जाती है। ये सारी चीजें सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में होती है। अब एक चीज आप लोगों के लिए जाननी बेहद अनिवार्य है कि जब कभी भी इस प्रकार का जो agreement to sale बनाया गया था, इसको बनाने के बाद रजिस्ट्री करने के लिए मना किया जाता है, तो इस केस को डालने की, कौन से केस को डालने की, सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस को डालने के लिए 3 सालों की लिमिटेशन टाइम दी गई है।
कि जैसे ही आपका टाइम पीरियड पूरा हो, टाइम पीरियड कितना होता है भाई, आपने हो सकता है agreement to sell में छह महीने लिखे हो, तीन महीने लिखे हो, आठ महीने लिखे हो कि इस टाइम के अंदर आप रजिस्ट्री करा देना। तो जैसे ये टाइम पूरा होता है आप सामने वाली पार्टी को एक नोटिस देकर फाइनल वार्निंग देते हैं और उसके बाद तीन सालों के अंदर सूट फॉर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस आप सिविल कोर्ट में जाकर दाखिल कर देते हैं। यह तरीका होता है सामने वाली पार्टी से अपने नाम रजिस्ट्री करवा लेने का। इसके अलावा हर केस के फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस अलग होते हैं, हर agreement to sell के टर्म्स और कंडीशन अलग होते हैं। तो आपके केस में बेटर क्या रहेगा कि आपको पार्ट परफॉर्मेंस डालना होगा, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस डालना होगा, ये आपको एक अच्छा एडवोकेट गाइड कर सकता है, या फिर आप हमारे थ्रू भी कंसल्टेशन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर दिया है। नाउ अब देखा जाता है दोस्तों, कई लोग क्या करते हैं, जैसे ही टाइम पीरियड पूरा हुआ, अब यहां से ध्यान दीजिएगा Supreme Court की जजमेंट के बारे में हम बात कर रहे हैं, जैसे ही टाइम पीरियड पूरा हो गया, रजिस्ट्री नहीं हुई, वो वेट करते रहते हैं। उनको एक नोटिस भेज दिया, दो नोटिस भेज दिए, कई लोग तो चार चार पांच पांच नोटिस भेजते हैं, हमने ऐसा भी देखा है। और इसी बीच उनका तीन सालों का टाइम पूरा हो जाता है। अब जैसे ही तीन सालों का टाइम पूरा हुआ, उनकी समय सीमा समाप्त हो गई, अब वो रजिस्ट्री अपने नाम नहीं करा पाएंगे और जो उन्होंने एडवांस में अमाउंट दिया था वो भी उनका वहां पर जब्त हो जाएगा। अब आप कहेंगे सर ये तो बेसिक चीज है, भाई हम टाइम पीरियड के अंदर कोर्ट में नहीं जा रहे तो हमारा तो अधिकार ही खत्म हो जाएगा। जी हां दोस्तों, पर अगर मैं आपको बोलूं कि आप तीन सालों के अंदर भी अगर कोर्ट में जाते हैं तो भी आपकी रजिस्ट्री नहीं होगी, तो भी आपका सुनवाई नहीं होगी, तो क्या आप मेरी बात पर यकीन करें? जी हां दोस्तों, ऐसा बिल्कुल हुआ। ऑनरेबल Supreme Court ने अपनी लेटेस्ट जजमेंट में यही निर्धारित करा कि भले तीन साल की लिमिटेशन है, हम ये बात जानते हैं, पर अगर एक पार्टी ये बात ऑलरेडी जानती है कि जो टाइम पीरियड था रजिस्ट्री कराने का वो निकल गया और इसके बावजूद भी वो वेट कर रही है कि मैं बाद में केस करूंगी, बाद में केस करूंगी, तो इससे यही निर्धारित होगा कि वो अपने राइट्स के लिए आराम से सो रही थी, वो कोई भी यहां पर जागरूकता नहीं रहती थी। और अगर वो आखिरी दिन में आकर कोर्ट में केस डालकर ये बोले कि देखो मेरे तो तीन साल पूरे ही नहीं हुए, मुझे रजिस्ट्री करा कर दो, तो हम उस स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस को स्वीकार नहीं करेंगे। जी हां, समय सीमा के भीतर भी अब आपकी सुनवाई नहीं होगी, आप लाखों करोड़ों का नुकसान करवा सकते हैं और आपको भारी भरकम नुकसान होने की संभावना है। अब एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दीजिएगा, मैं पहले केस टाइटल आपको डिस्प्ले पर दिखाकर क्लियर कर देता हूं। देखिएगा दोस्तों, डिस्प्ले पर केस टाइटल है राजेश कुमार जो प्रेजेंट केस में अपीलियंट है versus Anand Kumar and others जो प्रेजेंट केस में रिस्पोंडेंट है। इसका सिविल अपील नंबर था seven eight four zero two thousand and twenty three और डेट ऑफ जजमेंट है हमारी सत्रह मई साल दो हजार चौबीस, यानी कि बिल्कुल लेटेस्ट जजमेंट मैं यहां पर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। और यकीन माने यूट्यूब पर अभी तक ये किसी ने जजमेंट आपके साथ शेयर भी नहीं करी होगी। और मैं आपको बोलता हूं, अगर आप प्रॉपर्टी से रिलेटेड हर लेटेस्ट जजमेंट जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा दें। अब एक बार डिस्प्ले पर ध्यान दीजिए, ऑनरेबल Supreme Court ने आखिरकार इस जजमेंट में क्या क्लियर किया। देखिएगा दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court ने कहा, इवन दो कि हम ये जानते हैं कि जो लिमिटेशन पीरियड है स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस को डालने का वो तीन सालों का है, पर Supreme Court ने यह बोला कि जो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का कॉन्ट्रैक्ट है, जरूरी नहीं कि अगर वो टाइम पीरियड यानी कि तीन सालों के अंदर ही डाला गया है तो उस लिमिटेशन के केस को हम डिक्री कर दे, मतलब उसके पक्ष में फैसला सुना दे। इसके अलावा कोर्ट ने यह भी बोला कि जो तीन साल का लिमिटेशन पीरियड है इस प्रकार के स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस को डालने का, ये प्लेंटिफ को लिबर्टी नहीं देता, आजादी नहीं देता कि वो बिल्कुल आखिरी दिन आकर, आखिरी समय पर आकर ये केस डाल दे और अपने फेवर में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का केस करा ले। देखिएगा कितनी बड़ी बात ऑनरेबल Supreme Court ने यहां पर बोली है। अब देखिए, ये चीज मैंने आपको बता दी कि ऑनरेबल Supreme Court ने क्या बोला। अब केस के फैक्ट्स जानिएगा, केस में आखिरकार हुआ क्या था। देखिएगा, प्रेजेंट केस में जो प्लेंटिफ है उसका कहना है कि मैं जो सामने वाली पार्टी है, डिफेंडेंट है, उनसे प्रॉपर्टी खरीदने जा रहा था, मुझे बाद में पता लगा कि वो प्रॉपर्टी उनकी अकेले की नहीं बाकी और भी हिस्सेदार है, को ओनर है, तो मैंने उनसे डिमांड करी कि आप सभी लोगों से हमें सेल डीड करा कर दो। इसी बीच दूसरी पार्टी ने क्या करा, धोखे से किसी नए बंदे को प्रॉपर्टी बेच दी और मैं यहां पर वेट करता रहा कि वो मुझे ही देंगे, कैंसिल कराकर सेल डीड मुझे ही देंगे, और उन्होंने वो ना डीड कैंसिल कराई ना ही प्रॉपर्टी मुझे दी, बल्कि हमने उनको नोटिस भी भेजा। प्रेजेंट केस में यह देखा गया कि प्लेंटिफ ने जो ये केस डाला है बिल्कुल आखिरी मोमेंट पर, बिल्कुल आखिरी दिनों में आकर कोर्ट के सामने केस डाला, तीन साल पूरे नहीं हुए थे पर फिर भी बिल्कुल आखिरी क्षण में डाला। अब कोर्ट ने यहां पर देखा कि प्रेजेंट केस में एक तो थर्ड पार्टी इंटरेस्ट क्रिएट हो गया, यानी कि किसी तीसरे व्यक्ति को प्रॉपर्टी बेच दी गई। इसके अलावा जब यहां पर प्लेंटिफ को पता था कि उनके पास छह महीने का टाइम था रजिस्ट्री कराने का और छह महीने पूरे हो गए थे, इसके बावजूद रजिस्ट्री नहीं कराई, तो वो यहां पर तीन सालों का वेट कर ही क्यों रहे थे, जबकि उनकी नॉलेज में यह बात आ चुकी थी कि प्रॉपर्टी तो ऑलरेडी और किसी और को बेच दी गई है। और अगर इसी प्रकार की देरी प्लेंटिफ करता रहेगा तो वो बाद में आखिरी समय पर आकर यह नहीं बोल पाएगा कि मेरे नाम रजिस्ट्री करा कर दो, मेरे पास तो टाइम पीरियड अभी बाकी है, मैंने टाइम पीरियड के अंदर केस कर दिया। इसके अलावा दोस्तों यहां पर यह जो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का केस डाला गया था, ऑनरेबल Supreme Court ने इसे प्लेंटिफ के पक्ष में डिक्री करने से मना कर दिया। अब आप लोगों के मन में डर आ गया होगा कि सर कानून ही तीन सालों का है तो इसके अंदर भी हम कुछ नहीं कर पा रहे, तो फायदा क्या अब ऐसे में। देखिए, आपके नाम रजिस्ट्री नहीं हो पाई, पर अगर आप यहां पर तीन सालों के अंदर जा रहे हैं तो आपने जो एडवांस पैसा दिया था वो आप डबल अमाउंट भी वापस ले सकते हैं अगर agreement to sale में लिखा गया है। अगर ऐसा कोई भी कंडीशन नहीं है तो जो आपका एडवांस अमाउंट था दिया था उस पर इंटरेस्ट आपको मिल जाएगा, ब्याज आपको मिल जाएगा, वो पैसा वापस मिल जाएगा। पर अगर आप चाहते हैं कि सारी बातें आपकी मानी जाए, रजिस्ट्री आप ही के नाम पर हो, तो जैसे ही टाइम पीरियड पूरा हो agreement to sale का, आपको अब तुरंत कोर्ट में चले जाना है, किसी का इंतजार अब वहां पर नहीं करना, क्योंकि ये चीज मैंने रेलिवेंट जजमेंट के साथ, लेटेस्ट जजमेंट के साथ क्लियर करी। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो में मिली जानकारी आप लोगों के लिए बेहद ज्यादा लाभदायक साबित होगी। अगर वीडियो में मिली जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी तो वीडियो को आप लाइक, शेयर और comment जरूर कीजिएगा। वीडियो से जुड़ा अगर आपका कोई क्वेश्चन है मुझे comment सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर लीगल एडवाइस चाहते हैं, कंसल्टेशन चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है, नंबर पर कॉल करके अपनी कॉल बुक कराकर डायरेक्टली मुझसे लीगल एडवाइस पा सकते हैं। और अगर आप इसी प्रकार की हर लेटेस्ट अपडेट से अपने आप को जागरूक रखना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन आप जरूर दबा दें।